Hello, अस्सलाम वालेकुम my little friends, let's learn to write. आज हम लिखना सीखेंगे। क्या लिखना सीखेंगे? Look at the picture and write naming words and action words by looking at the picture. तस्वीर को देखें और अशिया के नाम लिखें और बताएं लोग क्या काम कर रहे हैं। ठीक है, अब जो है naming words क्या कहते हैं? Naming words also known as nouns, इनको नाउन्स कहते हैं और किसी भी लैंग्वेज का ये एक अहम हिस्सा होते हैं। उर्दू में इनको इसम भी कहा जाता है। मसलन ये आप तस्वीर देख रहे हैं, इसमें एरो किस चीज़ की तरफ पॉइंट कर रहा है, इसको क्या कहेंगे जी? ये है tree, tree TREE tree, और इसको उर्दू में दरख्त कहते हैं। ठीक है, अब ये दोबारा देखें, एरो किस तरफ पॉइंट कर रहा है, ये बंच ऑफ फ्लावर्स हैं। तो फ्लावर, FLOWER, flower, फूल, उर्दू में इसको फूल कहते हैं। दोबारा से इसको देखें, एरो किस तरफ पॉइंट आउट कर रहा है, ये बड़ा सा एक फाउंटेन है। फाउंटेन को उर्दू में फवारा कहते हैं, FOUNTAIN, fountain. अब ये क्या है? एक बड़ा सा सेंट्रल वाटर पॉन्ड है, तो इसको कहते हैं पॉन्ड, POND, pond, और उर्दू में इसको तालाब कहते हैं। अब फिर तस्वीर की तरफ देखें, ये क्या है जिसकी तरफ पॉइंट आउट कर रहा है एरो? ये एक कैंप है, CAMP, camp. जब आप पिकनिक मनाने जाते हैं तो camping करते हैं। और ये क्या है? शाबाश, ये एक बेंच है, BENCH, bench. Bench parks में बैठने के लिए बना होता है। उसके बाद ये तस्वीर देखें, ये क्या है? ये एक शाबाश डस्टबिन है। डस्टबिन को गार्बेज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। जब भी आप कहीं जाएं तो जो गार्बेज है वो डस्टबिन ढूंढ कर उसमें डालें ताकि गंद ना फैले। और ये क्या है जिसकी तरफ एरो पॉइंट कर रहा है? ये एक बस है, बस, BUS, बस, और बस को उर्दू में भी बस ही कहते हैं। अब इस तस्वीर की तरफ देखें, ये बच्चे हैं खड़े हुए, और बच्चों को क्या कहते हैं? किड्स भी कहते हैं बच्चों को, KIDS, kids, और चिल्ड्रन भी कहते हैं। फिर आप देखें कि ये video है, इसमें मुख्तलिफ काम कर रहे हैं। तो action words also known as verbs, अमल के अल्फाज जिन्हें फ़ेल भी कहा जाता है, जो किसी शख्स के कोई अमल करने को ज़ाहिर करते हैं। तो आप ये देखें, ये क्या है? क्लीन करने के बाद आप जो गार्बेज है वो डस्टबिन में डालते हैं, तो इसको क्लीनिंग कहते हैं, सफाई करना।
हमेशा सफाई रखें। फिर उसके बाद ये जो दो बच्चे हैं ये क्या कर रहे हैं? पानी के अंदर नेट डाल रहे हैं, तो ये fishing कर रहे हैं, मछलियाँ पकड़ रहे हैं। Fishing, FISHING, fishing. ये क्या कर रहे हैं बच्चे? ये पानी में छलांग लगा के स्विम कर रहे हैं। स्विमिंग, तैरने को स्विमिंग कहते हैं। और फिर उसके बाद दोबारा से video देखें, दायरे के गिर्द अंदर जो बच्ची बैठी है वो क्या कर रही है? वो एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट प्ले कर रही है। प्लेइंग म्यूजिक, म्यूजिक बजाने को प्लेइंग म्यूजिक कहते हैं। और जिसके गिर्द दायरा है, यहाँ पे पानी क्या कर रहा है? फ्लोइंग, पानी बह रहा है। फव्वारे में से, सेंटर में से पानी निकलता है और साइडों से बह कर नीचे आ जाता है। और ये क्या है? लोग चल फिर रहे हैं। चलने फिरने को क्या कहते हैं इंग्लिश में? Walking, WALKING, walking. और फिर इसके बाद ये क्या है? शाबाश, बेंच के ऊपर बैठे हुए है। बैठने को कहते हैं सिटिंग। तो सिटिंग भी एक बैठने के अमल को बताता है, एक्शन वर्ड है। तो सिटिंग को उर्दू में बैठना कहते हैं। तो प्यारे बच्चों, आज हमने नेमिंग वर्ड सीखे और एक्शन वर्ड सीखे। आपको video को शेयर करें, लाइक करें। उम्मीद है आपको video पसंद आई होगी। चैनल को सब्सक्राइब।